raano chidiya की तीन बेटियां थीं। पापा चिड़िया रिक्शा चलाने का काम किया करता। वो परिवार गरीब जरूर था, मगर थोड़े पैसों में भी बहुत खुश था। एक दिन उनकी पड़ोसी गोरी कौवी उनसे बोलती है,
टुन्नू चिड़े, अभी तुम्हारी बेटियां बहुत छोटी हैं, इसीलिए चार सौ पाँच सौ रुपए में खर्चा आसानी से चल जाता होगा। एक बार इनको बड़ा होने दो, तब पता चलेगा खर्चा किसे कहते हैं। शादी ब्याह के लिए भी पैसे जोड़ने पड़ते हैं।
गोरी बहन, हम अभी से इसकी चिंता क्यों करें, इनकी किस्मत का ऊपर वाला जरूर देगा। अभी तो सब अच्छे से चल रहा है, तो चिंता किस बात की। ऐसे बातें कर दोनों पति पत्नी अपने घर आ जाते हैं। पापा चिड़िया तो सोच में पड़ जाता है।
रानू जी, आखिर गोरी ने ठीक ही तो कहा, अभी हमारी बेटियां बहुत छोटी हैं तो खर्चे का कुछ पता नहीं चलता, लेकिन जब वो बड़ी होंगी तो हम उनकी जरूरतें कैसे पूरी करेंगे और फिर उनकी शादियां भी तो करनी है।
सो तो है टुन्नू जी, लेकिन आप काम कर तो रहे हो ना, खाली तो नहीं बैठे। अब आप खाना खा ले, बेकार में चिंता ना करें।
रानू जी, मैं रिक्शे के काम से जल्दी घर आ जाता हूँ, तो मैं सोच रहा हूँ शाम को जंगल से एक रिक्शा लकड़ी काट कर लाया करूँ, ऐसे कुछ तो मुनाफा बढ़ेगा।
टुन्नू जी, आप दिन भर रिक्शा चलाकर थक जाते हैं और फिर शाम को लकड़ी काटने का काम, आप इतनी मेहनत कैसे कर पाएंगे?
रानू जी, मैं तीन तीन बेटियों का मजदूर पिता हूँ, मेहनत से नहीं डरूंगा। आप चिंता ना करें, बस बच्चों पे ध्यान दें, मैं हूँ ना।
ऐसे पापा चिड़िया रिक्शा और एक कुल्हाड़ा लेकर निकल जाता है। वो दिन भर कड़ी धूप में सवारियों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता और दुकान वालों का भारी बोझा ढोता। फिर सूरज ढलते ही अपना रिक्शा जंगल की तरफ मोड़ लेता है।
मैं जल्दी जल्दी लकड़ी काट लेता हूँ, वरना अंधेरा हो जाएगा।
पापा चिड़िया एक सूखे पेड़ से जल्दी जल्दी लकड़ी काट रहा था। पेड़ बहुत ज्यादा सूखा था। टुन्नू बहुत जोर से कुल्हाड़े की चोट मार रहा था। अचानक से सूखे पेड़ की कई सारी डालियां एक साथ टूट जाती हैं और पापा चिड़िया की दबकर मौत हो जाती है। मैंने मैंने मना किया था, लेकिन मेरी एक नहीं माने। अब हमें किसके सहारे छोड़कर चले गए। अब मैं क्या करूंगी, मैं कैसे रहूंगी?
रानो बहन, हौसला रखें, अब होने को कौन टाल सकता है, अपने आप को संभालो।
मैं कैसे हौसला रखूं, मेरी दुनिया ही उजड़ गई, मैं क्या करूं? कालू, मिट्ठू, टुन्नू को लेकर जल्दी चले, रानो बहन का रो रो कर बुरा हाल है। ऐसे वो टुन्नू को ले जाते हैं। raano chidiya बिल्कुल सहम चुकी थी। कुछ दिनों तक तो आने जाने वाले रिश्तेदार रानो को संभाल लेते हैं, पड़ोसी उसकी बेटियों का खाना पीना करते हैं, लेकिन धीरे धीरे बात पुरानी हो जाती है। अब raano chidiya मेहनत मजदूरी करके अपना गुजारा करने लगी थी। समय बीतता गया, बेटियां जवान हो चुकी थी।
रानो, तुम्हारी तीनों बेटी अब बड़ी हो गई हैं, उनकी शादी के बारे में क्या ख्याल है?
हाँ गोरी, अब तो बस उनकी शादी की ही सोचती हूँ, बस यही चिंता है।
एक चिड़ा परिवार है मेरी नजर में, आप कहें तो उससे बात चलाऊं।
हाँ हाँ गोरी बहन जरूर, बस लड़के पक्षी मेहनती होने चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। फिर दूसरे दिन गोरी लड़के पक्षी को चिड़िया के घर ले आती है। मम्मा चिड़िया को लड़का पक्षी पसंद आता है।
चिड़िया बहन, ये लड़के पक्षी इतने भी गरीब नहीं हैं, जंगल में कपड़ों की दुकान है। लड़के चिड़े की शादी थोड़ी अच्छी करनी होगी। कितने पैसे का जुगाड़ है?
गोरी, मैंने तीनों बेटियों की खातिर एक लाख रुपए जमा कर रखे हैं।
एक लाख रुपए? ये तो बहुत है। तुम एक काम करो, पहले गुड़िया की शादी कर दो।
मम्मा चिड़िया गोरी की बात मान लेती है। अब उनके घर में शादी की तारीख तय हो जाती है। मीना, क्या गुड़िया की शादी से तू खुश है?
नहीं तो मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। माँ के अब तक के जितने भी पैसे थे सब गुड़िया की शादी में खर्च हो रहे हैं। हमारे लिए तो फूटी कौड़ी भी नहीं बच रही।
हाँ मीना, मुझे नहीं लगता गुड़िया की शादी के बाद माँ हमारी शादी अच्छे घर में कर पाएंगी, इसलिए मैं तो मोनू से ही शादी करूंगी, वो अमीर है।
आप सही कहती हो, मैं भी मोंटू चिड़े से शादी करूंगी। वो मुझसे शादी की बात भी कर रहा था।
वो दोनों ऐसे नदी पर बैठी बातें कर रही थी, तभी दोनों के प्रेमी उनके पास आ जाते हैं और शादी की बात करते हैं।
टीना मीना, आपको हमसे शादी करनी है तो आज ही शादी कर ले, वरना हमारे माता पिता हमारे लिए रिश्ता ढूंढ रहे हैं।
नहीं मोनू मोंटू, आप हमसे ही शादी करना, हम तैयार हैं। अब हम अपनी माँ की बिल्कुल नहीं सुनेंगे, आपसे ही शादी करेंगे।
हाँ टीना, बहुत सुन ली माँ की, बड़ी बेटी बड़ी बेटी गुड़िया, हम तो जैसे कुछ है ही नहीं।
फिर वो दोनों अपनी मर्जी से गुड़िया से पहले शादी कर लेती हैं। ये बात आग की तरह पूरे जंगल में फैल जाती है। गुड़िया के रिश्ते वाले तो शादी से मना कर देते हैं।
चिड़िया, तुम्हारी दोनों बेटियों ने पूरे जंगल की नाक कटा दी। लड़के पक्षियों का फोन आया था, वो शादी करने से साफ साफ मना कर रहे हैं। बोल रहे हैं जिस घर की दो दो बेटियां भाग गईं, उस परिवार से हम कोई रिश्ता नहीं करेंगे।
इतना बोलकर गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। मम्मा चिड़िया तो गहरे सदमे में थी। अब क्या होगा, मेरी गुड़िया से कौन शादी करेगा, मैं तो लुट गई। उन दोनों ने अपनी जिंदगी तो बिगाड़ी ही, साथ में तुम्हारी भी। गुड़िया, अब क्या होगा। फिर उस दिन के बाद raano chidiya बीमार रहने लगी थी। अब गुड़िया को ही अपनी माँ का ध्यान रखना पड़ता। धीरे धीरे मम्मा चिड़िया बहुत बीमार हो जाती है।
देखो गुड़िया, इनको किसी अस्पताल में दाखिल कर दो, अब घर में इनका इलाज नहीं होगा।
बुलबुल आंटी, मेरे पास तो पैसे नहीं है, मैं अस्पताल का खर्चा कैसे उठा पाऊंगी?
गुड़िया, आपकी बहन टीना मीना बहुत अमीर है, अब जो भी हुआ हो है तो वो आपकी बहन ही, वो अपनी माँ का इलाज तो करा ही देंगी।
फिर गुड़िया भागी भागी टीना मीना के घर जाती है, मगर वो तो अपनी अमीराई में इतनी मसरूफ थी कि पैसे देने से साफ साफ मना कर देती हैं और गुड़िया को भगा देती हैं। गुड़िया अकेली सुनसान जगह पर रो रही थी, तभी एक चमचमाती कार उसके पास रुकती है।
आप इस सुनसान जगह पर अकेली बैठे क्यों रो रही हो?
मेरी मम्मा मर जाएगी, प्लीज कोई मेरी माँ को बचा लो। उस अमीर लड़के पक्षी को गुड़िया की हालत पर बहुत दया आती है। वो तुरंत ही चिड़िया को गाड़ी में बिठाता है और मम्मा चिड़िया का इलाज करवाता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो अनजान होते हुए भी मेरी मम्मा की जान बचाई, वरना मेरी सगी बहनों ने तो मना कर दिया था।
कोई बात नहीं गुड़िया जी, बल्कि मैं तो बहुत खुश हूँ, मैं किसी के काम आ सका।
अब मम्मा चिड़िया पूरी तरह से स्वस्थ हो जाती है। वो अमीर चिड़िया गुड़िया से शादी की बात करता है। मम्मा चिड़िया तो खुशी खुशी उन दोनों की शादी करवा देती है। शादी के बाद गुड़िया अपनी माँ को ससुराल ले जाती है और वहीं पर रहती है। समय बीतता गया, टीना बीमार हो गई थी। बेटा, इसकी बीमारी का इलाज करवाने से तो अच्छा होगा तू कोई दूसरी शादी कर ले और इसको मायके छोड़ दे। मैं तो कहती हूँ साथ में इसकी बहन को भी छोड़ दे।
हाँ माँ, और वैसे भी हमने भाग कर शादी की थी, कोई कुछ नहीं कहेगा।
ऐसे मोनू चिड़ा दोनों बहनों को घर छोड़ आता है। टीना तो बहुत बीमार थी। मीना, हमारे साथ क्या हो गया? माँ और गुड़िया का भी कुछ पता नहीं, वो कहाँ गई हैं? ऐसे वो दोनों अपने पुराने घर में ही रहने लगी थी। ये बात मम्मा चिड़िया को पता चलती है। वो भागी भागी घर आती है। टीना, मीना, तुम्हारी ऐसी हालत कैसे हुई? मुझे क्यों नहीं बताया?
माँ, हम किस मुंह से बताते, हमने आपके साथ बहुत बुरा किया, हम शर्मिंदा हैं।
मेरे बच्चों, चाहे तुमने कितना भी बुरा किया हो, लेकिन मैं तो माँ हूँ, मुझे एक बार तो खबर की होती। माँ, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, हमें माफ कर दो। हमें बिना बताए शादी नहीं करनी थी और देखें हमें कितनी बड़ी सजा मिली। उन्होंने इलाज करने की बजाय हमें घर से भगा दिया। फिर मम्मा चिड़िया दोनों को गले से लगा लेती है और बीमार बेटी का इलाज करवाती है, क्योंकि वो तो माँ थी। औलाद चाहे कितनी भी बुरी क्यों ना बन जाए, लेकिन माँ की ममता कभी नहीं बदलती। तो प्यारे दोस्तों, इस कहानी से सीख मिलती है, अपने माँ बाप को जीवन में कभी दुख ना दें, उनका ख्याल रखें। आपका धन्यवाद। आज के नौजवान पक्षी जिंदगी के लंबे सफर को तय करने के बाद बुढ़ापे में कदम रख चुके थे। गोरी कौवी को तो बहुत तेज खांसी थी और कालू कौवे के घुटनों में दर्द था।
जग्गू बेटे, मेरे लिए खांसी की दवा ले आना और अपने पापा के लिए घुटनों पे लगाने की दवा ले आना। माँ, पापा, आप बूढ़े हो गए हो तो ये खांसी बुखार आम बात है, इतनी सी बात के ऊपर मुझे क्यों परेशान करते हो?
और नहीं तो सासू माँ, जग्गू जी की सैलरी पंद्रह हजार रुपए है, घर के खर्च इतने हैं कि ये पैसे भी कम पड़ जाते हैं, तो क्या आप दोनों चुप नहीं रह सकते जो हर समय हमारा खर्चा बढ़ाने की बात करते हो?
जग्गू बेटे, बहू क्या बोल रही है? पापा ठीक ही तो बोल रही है चंदा। बेटे, जब तू छोटा था तेरे पापा दिन के सौ रुपए कमाते थे, लेकिन जब भी तुझे कुछ होता था तो पैसों की चिंता किए बिना ही सीधा अस्पताल ले जाते थे, और एक तुम हो जो अपने खर्चे गिनवाते हो।
हाँ गौरी जी, फिर वो पैसे कितनी मुश्किल से चुकाता था मैं, पर देखो वही औलाद आज हमें अपने खर्चे गिनवाती है, जैसे हमने तो कुछ किया ही नहीं, पैदा होते ही बूढ़े हो गए।
अपने बूढ़े माता पिता की ये बात सुनकर जग्गू कुछ नहीं बोल पाता। वो चुपचाप ही अपने काम पर चला जाता है, मगर उनकी चंदा बहू तो बूढ़े कालू गोरी से लड़ जाती है। आप दोनों कान खोल कर सुन लो, मेरे पति को घर से जाते समय रोका टोका ना करो, वो काम पर जाते हैं, तुम दोनों की तरह ठाली नहीं चढ़ते।
हमने हमने तो बस अपनी दवा ही मांगी थी बहू।
चुप, एकदम चुप, मुझे तुम्हारे भाषण नहीं सुनने। ऐसे चंदा कौवी अपने कामों में लग जाती है। बूढ़े कालू गोरी तो घर से निकल जाते हैं और दूर पेड़ की छांव में बैठ जाते हैं। वहाँ ranochidiya भी आ जाती है। बताओ गोरी, क्या हाल है? बुढ़ापा कैसे गुजर रहा है? सब ठीक ठाक तो है ना? गोरी तो रोने लग जाती है और उसे अपने बेटे बहू की सारी बातें बताती है। हाँ गोरी, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है बड़े बूढ़ों को लेकर। अपनी औलाद क्यों भूल जाती है? हमारे माता पिता ने हमें कितने कष्टों से पाला था, जो अपने माँ बाप को दुख देने से पहले एक बार भी नहीं सोचते।
चिड़िया बहन, आप मुझे कोई छोटा मोटा काम दिला दें, हारी बीमारी लगी रहती है, कम से कम अपना इलाज तो करवा लेंगे।
कालू, जिंदगी भर बहुत कमा लिया, क्या अब बुढ़ापे में भी कमाओगे? मेरे साथ चलो, सरकार बुजुर्गों के लिए वेतन देती है, चलो मैं तुम्हारी पेंशन बंधवा देती हूँ, मैंने भी बंधवाई हुई है। ऐसे बातें कर वो सरकारी दफ्तर की तरफ निकल जाते हैं और चिड़िया कालू गोरी की पेंशन की बात करती है। आप ये सारे जरूरी दस्तावेज लेकर कल आ जाना, हम तुम्हारी पेंशन जारी करवा देंगे। कालू गोरी तो बहुत खुश थे और अपने घर को लौट जाते हैं और दूसरे दिन वो सारे कागज लेकर सरकारी दफ्तर में जमा कर देते हैं। आप दोनों की पेंशन इसी महीने की पंद्रह तारीख से आना शुरू हो जाएगी, अब आप जा सकते हो। वो दोनों तो खुशी खुशी घर आते हैं और हर महीने पेंशन लेना शुरू कर देते हैं। वो दोनों तो अब अपनी सारी जरूरतों को पूरा करने लगे थे।
कालू जी, आज मेरा नरम नरम गाजर का हलवा खाने का मन है, बहू से कहेंगे तो कभी नहीं बनाएगी। गोरी, आप चिंता क्यों करती हो, आप मेरे साथ होटल में चलो, एसी के नीचे बैठा कर गाजर का हलवा खिलाऊंगा तुम्हें।
फिर वो दोनों बूढ़े पति पत्नी होटल पहुंच जाते हैं और पेट भर गाजर का हलवा खाते हैं। अब वो ऐसे ही खुशी खुशी रहने लगे थे, जो जी में आता वो खाने लगे थे। जग्गू जी, ये बूढ़े बुढ़िया तो बड़े मजे से ऐश कर रहे हैं, ये नहीं सोचते चार पैसे जोड़कर बेटे बहू को दे दे, घर में कितने सारे खर्च हैं, आखिर रह तो हमारे ही साथ रहे हैं, फिर पैसे देने में क्या हर्ज है।
चंदा जी, उन पैसों पर मम्मा पापा का ही हक है, अब उनका जो भी मन करे वो करें, हमें क्या, मैं कमा तो रहा हूँ, फिर आपको क्या कमी।
ऐसे बोलकर जग्गू कौवा अपने काम पर निकल जाता है। चंदा कौवी तो वो पैसे ऐंठने का भी दिमाग लगाती है। माँ जी, आपके पोते की फीस भरनी है, जग्गू जी की तनख्वाह नहीं मिली इस महीने। अगर समय पर फीस न भरी गई तो चिंकू को स्कूल से निकाल दिया जाएगा। अब मैं क्या करूं? कालू गोरी को तो अपने पोते की ये बात सुनकर बहुत दुख होता है।
बहू, तुम चिंता मत करो, हमें कल ही पेंशन मिली है। लो ये रुपए ले जाओ और चिंकू बेटे की फीस भर दो।
चंदा कौवी तो झट से वो रुपए ले लेती है। अब तो वो हर महीने ऐसा ही करने लगी थी। जैसे ही बूढ़े कालू गोरी अपनी पिलसन लेकर आते, वो कोई ना कोई बहाना बनाकर सारे पैसे ऐंठ लेती।
चंदा बहू, आज खिचड़ी खाने का बहुत मन है, तो आप हमारे लिए खिचड़ी बना दें।
बुढ़िया, आज मैंने पापड़ तले हैं तो मैं बहुत थक गई हूँ, खिचड़ी नहीं बना सकती, आप वही खा लें।
लेकिन मेरा खिचड़ी खाने का मन है। कोई बात नहीं बेटा, बना दे, थोड़ी देर लगेगी।
बुढ़िया, मस्का मत लगा, मैं नहीं बनाने वाली, अब जाओ यहाँ से, आराम से सोने भी नहीं देती। ऐसे बोलकर चंदा कौवी तो सो जाती है। कालू गोरी को तो बहुत बुरा लगता है।
गोरी, अब चाहे बहू कुछ भी कहे, हम उसे एक रुपया नहीं देंगे।
वो ऐसे फैसला कर लेते हैं। अगले महीने उनकी पेंशन आती है। चंदा कौवी तो फिर से मीठा मीठा बोलती है, माँ जी, चिड़िया की पोती की शादी है, हमारे पास किसी पर भी नए कपड़े नहीं हैं। अगर आप रुपए दे देती तो हम सब भी नए कपड़े पहन लेते।
बहू, पैसे लेते समय मीठा मीठा और जब किसी काम की कहो तो जहर उगलती हो। चली जाओ, चली जाओ यहाँ से, हम तुम्हें एक रुपया नहीं देंगे।
चंदा कौवी को तो बहुत गुस्सा आता है। वो दोनों को घर से निकालने का फैसला कर लेती है। जग्गू जी, जंगल के बाहर बहुत बड़ा अनाथ आश्रम है, आप बुढ़े बुढ़िया को वहाँ छोड़ाओ, वहाँ उन्हें कोई कमी नहीं होगी। नौकर चाकर लगे रहते हैं ऐसे आश्रमों में। और वैसे भी अब इनका मन नहीं लगता घर में, हर समय बाहर ही घूमते रहते हैं। जग्गू कौवे को अपनी पत्नी की बात ठीक लगती है। वो उन दोनों को उसी दिन आश्रम छोड़ने चला जाता है।
मम्मा पापा, ये देखो यहाँ कितने बूढ़े पक्षी हैं, आपको अब कोई कमी नहीं होगी, आपका मन भी अच्छा लगेगा, मैं भी मिलने आता जाता रहूंगा।
कालू गोरी तो एकदम चुपचाप खड़े थे। जग्गू कौवा लौट जाता है। raano chidiya जब ये खबर सुनती है, वो तो तुरंत ही सरकारी वकील के साथ आश्रम जाती है और दोनों को घर ले आती है।
देखें जग्गू जी, ये घर आपके माता पिता का है, तो इस घर पे आपका हक नहीं, आपके बूढ़े माता पिता का है। तुम दोनों यहाँ से निकल जाओ।
लेकिन हम कहाँ रहेंगे, हमारे बारे में भी कुछ सोचें।
चाहे कहीं भी रहो, ये घर इन्हीं का है और यहाँ यही रहेंगे।
वो दोनों तो बहुत डर जाते हैं और घर में रहने की भीख मांगते हैं।
मम्मा पापा, हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई जो बुढ़ापे में आपका ख्याल नहीं रखा और आपको घर से बाहर निकाल दिया।
हाँ माँ जी, मुझे भी माफ कर दो। आज के बाद सबसे पहले आपकी बात मानूंगी। आप जो भी कहोगी तुरंत बना के दूंगी। अपने बेटे बहू की ऐसी बातें सुनकर वो उन्हें माफ कर देते हैं और हंसी खुशी मिलजुल कर रहने लगते हैं। अब चंदा कौवी तो उनकी खूब सेवा करने लगी थी। तो प्यारे दोस्तों, इस कहानी से सीख मिलती है, अपने माँ बाप की बुढ़ापे में सेवा करना सबका फर्ज होता है। उन्हें कोई भी दुख देने से पहले अपना बचपन याद करें, उन्होंने कैसे कैसे आपका ख्याल रखा था। आपका धन्यवाद। raano chidiya एक मछुआरे की पत्नी थी। उसका पति कई सालों से मछली पकड़ने का काम किया करता। उनका एक बेटा भी था। टुन्नू जी, आज मेरा मन बहुत घबरा रहा है, आप घर पर ही रहें, मछली पकड़ने ना जाएं।
रानो जी, पागल मत बनो, यही तो मौसम आया है पैसे कमाने का। बाजार में मछली के दाम बढ़ गए हैं, एक दिन में बहुत कमाई होती है।
ऐसे टुन्नू चिड़ा अपनी पत्नी रानो की बात नहीं मानता और अपना जाल उठाकर मछली पकड़ने चला जाता है। उनका पड़ोसी कालू कौवा टुन्नू चिड़े से बहुत जलता था, क्योंकि वो तो टुन्नू के हिस्से की मछली भी खुद ही बेचना चाहता था।
आज तो टुन्नू को मार के ही दम लूंगा, फिर सारी मछलियां मैं बेचा करूंगा और मैं बहुत पैसे वाला पक्षी बन जाऊंगा।
आज कालू कौवा नदी किनारे ही थोड़ी दूरी पर एक पेड़ में छुपा हुआ था। टुन्नू चिड़ा जैसे ही पानी में अपना जाल फेंकता है, तब कालू कौवा आहिस्ता आहिस्ता आता है और टुन्नू को जोर से धक्का दे देता है।
बचाओ, मुझे कोई डूबने से बचाओ, कोई है, मैं मर रहा हूँ, मुझे कोई बचाओ।
कालू कौवा तो चुपचाप खड़ा हुआ था। उसकी आंखों के सामने टुन्नू चिड़ा पूरा डूब जाता है।
अब कोई दूसरा मछुआरा नहीं है जो मेरे से ज्यादा मछली पकड़ेगा। अब आराम से मैं ही मछली बेचा करूंगा।
फिर कालू कौवा अपना जाल फेंकता है और ढेर सारी मछली पकड़कर बाजार चला जाता है। आज तो शाम के छह बजे हैं और दिन भी गुजर गया। और दिन तो टुन्नू जी दो बजे ही आ जाया करते थे। मैं कौवों से पता करके आती हूँ। ऐसे चिंता करते हुए मम्मा चिड़िया कौवों के घर जाती है। कौवे की पत्नी गोरी तो ढेर सारे पैसे गिन रही थी।
पाँच हजार, सात हजार और ये हो गए पूरे दस हजार। वाह पति जी, पहले ही दिन पूरे दस हजार की बढ़ोतरी हुई है, आगे आगे तो पता नहीं क्या होगा। हाँ गोरी, जब वो टुन्नू चिड़ा मछली लेकर बाजार में जाता था तो पता नहीं सब पक्षी उसी के पास भीड़ लगाते थे, आज तो सब मेरे पास थे।
वो दोनों ऐसे बातें कर रहे थे, तभी उनका दरवाजा खटखटाते हुए चिड़िया अंदर आती है। वो दोनों तो डर जाते हैं।
कहीं इस चिड़िया ने हमारी बातें सुन तो नहीं ली। अगर चिड़िया को सब पता चल गया तो मैं जेल में सड़ूंगा।
कालू भैया, मेरे पति अभी तक घर नहीं लौटे, आपकी उनसे कोई बात हुई थी?
नहीं चिड़िया बहन, मेरी कोई बात नहीं हुई। टुन्नू तो आज बाजार भी नहीं आया, तो मुझे कैसे पता होगा वो कहाँ है।
रानो, मुझे लगता है टुन्नू तुझे छोड़कर कहीं दूर चला गया, इसलिए तो अभी तक घर नहीं लौटा।
चुप हो जाएं गोरी, बोलने से पहले बात को तोलना चाहिए। आप मेरे सीधे साधे पति के बारे में गलत ना बोलें। ऐसे बोलकर चिड़िया वहाँ से चली जाती है। कौवे राहत की सांस लेते हैं।
एक पल के लिए तो मैं भी डर गया था। चलो सब अच्छा हुआ जो चिड़िया ने कुछ सुना नहीं।
अब कहाँ ढूंढूं टुन्नू जी को, किससे पता करूं? मैं तो बाजार में किसी को जानती भी नहीं हूँ। ऐसे raano chidiya अपने पति को खूब ढूंढती है, लेकिन उसे कुछ पता नहीं चलता। ऐसे ही कुछ महीने बीत जाते हैं। अब raano chidiya को अपना गुजारा करने के लिए कोई काम धंधा चाहिए था, जिससे वो अपने बेटे का पेट पाल सके। मैं क्या करूं, घर में एक रुपया नहीं है और अपने छोटे से बेटे का पेट कैसे भरूं? मम्मा, जो काम पापा करते थे आप भी वही काम करें, उस काम में बहुत मुनाफा होता था। अरे हाँ कुकू बेटे, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। अब तो मैं कल से मछली पकड़ने ही जाऊंगी। फिर raano chidiya दूसरी सुबह को ही मछली पकड़ने चली जाती है। कालू कौवा चौंकते हुए पूछता है,
अरे raano chidiya, आप मछली पकड़ने आई हो, कुछ पता भी है मछली कैसे फंसाई जाती है?
हाँ कालू भैया क्यों नहीं, मैं भी एक मछुआरे की ही पत्नी हूँ, तो मुझे मछली पकड़ना अच्छे से आता है। ऐसे बातें करते करते चिड़िया काफी सारी मछली जमा कर लेती है और उन्हें बेचने बाजार चली जाती है। कौवे को तो बहुत गुस्सा आ रहा था।
अब ये छोटी चिड़िया भी मछली पकड़ने आया करेगी, इसे भी टुन्नू की तरह जोर से धक्का देना पड़ेगा।
अरे वाह, अब मैं इन पैसों से राशन का पूरा सामान खरीद पाऊंगी। ऐसे खुश होते हुए चिड़िया घर जाती है। दो तीन दिन गुजर जाते हैं। एक सुबह raano chidiya नदी किनारे बैठी हुई थी। तब कालू कौवा पीछे से आता है और चिड़िया को जोर से धक्का देता है। चिड़िया कालू कौवे को साफ साफ देख लेती है, मगर वो पानी में डूब जाती है।
हो गया, चिड़िया का भी काम सफा हो गया, लेकिन इसने मुझे देख लिया। अरे मैं भी कितना बुद्धू हूँ, चिड़िया तो मर जाएगी, फिर मुझे कैसा डर।
ऐसे कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। चिड़िया पानी के अंदर बेहोश पड़ी थी। उसकी जान एक जलपरी बचा लेती है और नदी से बाहर करती है। आप ठीक हो चिड़िया? जलपरी जी, आपने मुझे मरने से बचा लिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, वरना मेरा छोटा सा बेटा अनाथ हो जाता। लेकिन चिड़िया, आप नदी के पानी में कैसे गिरी? फिर raano chidiya कालू कौवे की सारी करतूत जलपरी को बता देती है। हो ना हो, उस कालू कौवे ने ही मेरे पति को मारा होगा। मुझे उस कौवे पर जरा भी यकीन नहीं, मैं छोड़ूंगी नहीं उसे। छोटी चिड़िया, आप उस कौवे से लड़ नहीं पाओगी, वो तो उल्टा ही आपको मार देगा। लो, ये मेरा जादुई शंख है, अब जब भी आप किसी मुसीबत में आए तो इसे बजाना, मैं दौड़ी दौड़ी तुम्हारे पास आऊंगी। फिर चिड़िया जलपरी का शंख लेकर भागती हुई कौवे के घर जाती है।
कालू, ये चिड़िया तो जिंदा है, पता नहीं कैसे बच गई, मैं तो मार के ही आया था।
हम्म, दुष्ट कौवो, मेरे पति को मारने में तुम्हारे पंख नहीं कांपे। मैं जंगल के सब पक्षियों को बता दूंगी, फिर जंगल के पक्षी तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे, बेमौत तुम भी मारे जाओगे।
कालू, देख क्या रहे हो, जब ना मरी तो अभी मार दो, वरना हम मारे जाएंगे।
फिर कालू कौवा अपना चाकू निकालता है, तभी चिड़िया शंख बजाती है और वहाँ पर जलपरी आ जाती है। हम्म, ऐसे जालमों को तो जिंदा ही नहीं रहना चाहिए, वरना ये किसी को भी मार सकते हैं। फिर जलपरी कालू का चाकू छीनकर उसी को मार देती है। गोरी कौवी के भी दोनों पंख काट फेंकती है। उन्हें ऐसे पड़े देख चिड़िया के दिल को शांति मिलती है। परी वापस से अपने तालाब में चली जाती है और उस दिन के बाद चिड़िया अपने बेटे के साथ सुकून से रहती है।